हाई गाइस कैसे हैं आप तो गाइस आज का हमारा टॉपिक है फोटो विजिट से रिलेक्टिड जी हाँ आप भी अपने फोन में अपने कोडिंग अपनी फोटो को विजिट असाइन कर सकते हैं जैसा भी चाहें एपल ने आई एस 14 में विजिट का ये ऑप्शन जरूर दे दिया ये देखिए जैसे ही आप कोई भी विजिट सेट करना चाहें आप अपने कोडिंग सेट कर सकते हैं बट इसमें से बेस्ट विजिट जो है फोटो विजिट माना गया बट उसको उसमें भी कुछ कॉम्प्लि सेट होती है तो आज मैं आपको ये बताऊंगा आप अपने कोडिंग अपनी खुद की कोई भी फोटो को कैसे विजिट सेक्शन में साइन कर सकते हैं स्टेप बेस्टेप इजी मैथट तो चलिए देर की ये मेना वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तो आपने क्या करना है यह एप डाउनलोड करनी है जो अप स्टोर पे बिल्कुल फ्री है फोटो विजिट के नाम से जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी अपलोड कर दूँगा यह आप अप स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लेना जब आप करनेंगे इसे आपने जैसे ओपन किया ओपन करने के बाद यह ओप्शन सागी कौर्णर में फोटो की यह देखें फोटो पे गए यहां पर यह ओप्शन आगी क्रियेट एल्बम की मैंने यहां पर प्लस के साइन पर क्लिक कर दिया अब यह मेर से यह मैंने अपनी एल्बम का नाम रख दिया माइन के नाम से यह देखिए अब मैंने प्लस का साइन दुबारा यहां पर जो कौर्नर पे आ रहा है इस पर मैंने क्लिक किया अब यहाँ पर option आगया choose from my album मैंने यहाँ पर click कर दिया अब यह जितनी भी मेरे phone में photos हैं यहाँ पर आगी अब मैं जो भी अपने phone में photos हैं उसको अपने recording set कर सकता हूँ जैसा कि यह मैंने अपने channel के logo की जो photo है मैंने वो select कर दी यह देखिए जैसी select करूँगा यह add का option है इसको plus पे add करके और यह मैंने done कर दिया यह देखिए अब आपने क्या करना है बाहर आ जाना है जब आप बाहर आ जाएंगे अब आपके phone की जो भी blank जो space है screen पर वहाँ पर आपने tap करना है यह आपकी phone की जो apps है यह देखिए यह editing mode में आगी है अब आपने क्या करना है corner पर plus का sign दिख रहा है आपने यहाँ पर click कर देने अब यहाँ पर यह option आगी है photo visit की जो आपने app download की है अब आपने क्या करना है इस पर click कर देने यह देखिए जैसे click करूँगा यहाँ पर three options है जिस position में आप अपनी photo set करना चाहें वो कर सकते है मैंने यह square वाली photo pick कर लिया मैंने यह add visit कर दिया यह देखिए अब यहाँ पर यह option आ रही है जब बाहर जाँगा long press here and tap अब जैसे मैं long press करूँगा यहाँ पर यह option आ गी है edit visit मैंने edit visit कर लिया अब यहाँ पर यह देखिए choose का option आ चुक है मैंने choose पे click किया अब यहाँ पर आपने photo section पे click करना है जिकि आप photo का visit assign करना चाहते हैं इसमें कई options होर भी है जैसे calendar, countdown, horoscope, text मैंने photo पे click कर दिया अब यहाँ पर option आगी widget type की widget type मेरा photo है select album मैंने यहाँ पर album select कर लेनी है जो मैंने set की है मैंने mine के नाम से set की थी यह देखिए मैंने mine पे click कर दिया अब यहाँ पर यह आ रहा है photo refresh interval यह option है जैसे आप अगर मैंने single photo pick की है अपनी album में suppose करो मैंने 3 और photo 4 pick की होती तो यह उनका interval time है कितने minute के बाद वो change होगी जैसे 5 minute आ गया 10 minute आ गया 30 minute आ गया 1 hour 6 12 और 1 day मैंने यहाँ पर 1 day pick कर लिया यह देखिए अब मैं जैसी बाहर जाऊंगा यह मेरी photo का widget आ गया होगा यह देखिए यह बिल्कुल free method है अब मैंने यह वाला sign कर लिया है अब मैं चाहता हूँ shape change करना जैसे कुछ और shape में लाना चाहता हूँ मैंने फिर से यहाँ पर टैप किया यह remove visit का option आ गया यह यहाँ पर remove किया फिर से मैंने अब यहाँ पर आके blank screen पर tap किया यह दुबारा plus के sign पर गया अब यह दुबारा photo visit का यहाँ पर option है यह click किया अब मैं चाहता हूँ rectangle shape में मैंने यहाँ पर यह add visit पर click कर दिया अब यह देखिए अब यहाँ पर मैंने दुबारा tap किया यहाँ पर यह option आगी edit visit की यह देखिए अब यहाँ पर यह choose visit दुबारा से photo में गया choose album mine photo refresh interval one day अब जैसी बाहर जाऊंगा यह देखिए यह मेरी photo sign हो चुकी इसी तरह आप कोई भी अपनी photo set करना चाहें आप set कर सकते हैं अपने recording और यह बिलकुल free method है अब मैं last जो इसकी एक और है जो option वो select करूँगा यह देखिए small square है जो अब मैं बाहर आगया मैंने यह tap किया edit visit choose photo select album one day और यह बाहर आगया यह देखिए I hope guys आपको आज का मेरा tutorial पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो please वीडियो को like और subscribe करना मत मूलना और जिनों ने मेरा channel अभी subscribe नहीं किया तो please उसे subscribe करने अभी के लिए इतना ही धन्यवाद